हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तु माइ चैनल हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? वेलकम तु माइ चैनल तो शाम हो गई है, साड़ेच्छे बच चुकी है और अक्ष गया हुआ खेलने ग्राउंड में क्रिकेट खेलता है वो इस ताइम तो देखी मेरी महली का कलर लाइट हो गया है बहुत अच्छा आया था कलर तो आज मैं आपके साथ वीडियो शेयर करने वाली हूँ आज मैं आप लोगों को अपना घर दिखाऊंगी अपना पूरा घर दिखाऊंगी सब के लिए सब का घर बहुत माइने रखता है सब अपने घर को मैनेज करके रखते हैं अच्छी तरह से और मुझे तो मेरा घर बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मैंने एक एक चीज अपने हिसाब से बनवाई हुई है खड़े होकर तो बहुत मज़ा आता है अपने घर को मैंटेन करके रखना तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ अपना घर अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं पहली बार विजिट कर रहे हैं मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना साथ में जो बेल बटन है उसे भी प्रेस कर देना ताकि आगे आने कि नए नए वीडियो की नॉटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये है हमारे घर की में एंट्री में गेट ये है हमारे घर का और आप देख सकते हैं यहां मेरे पारलर का बोर्ड लगा हुआ है ओसम ब्यूटी वार्ड के नाम से तो चलिए अंदर चलते हैं मैं आपको दिखाती हूँ अपना पूरा घर ये हम गेट फोल के आ गए हैं अंदर जैसे ही हम एंट्री करते हैं इस साइड में ये देखी ये है मेरा पार्लर पार्लर टूर तो मैंने आपको करा ही दिया था मैंने दिखा दिया था आपको अपने घर का पार मेरे घर में पार्लर कहां पर है अब चलते हैं अंदर की तरफ ये दे यह देखिए यहां से अंदर को जाते हैं हम और सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगी अपने घर की किचन यानि की मेरी किचन जहां पर मैं खाना बनाती हूं और मुझे अपनी किचन बहुत अच्छी लगती है आप देखिए यह यहां पर स्पेस बनाया था हमने फ्रिज वगेरा रखने का लेकिन फ्रिज यहां आया नहीं तो मैं यहां आलू प्याज रख लेती हूं मिन्स इस स्पेस को मैं यूज कर लेती हूँ और ये ओवन है यहाँ पर ये किचन हमने अभी हमने बनवाई थी एक एक चीज इस घर की मैंने अपने अहाथों से बनवाई है पास में खड़े होकर सिलेक्ट करकरके कि हमें ये टाइल्स लगवानी है है ऐसा करवाना है ये करना है तो आप देखिए और अब मैं आपको लेकर चलती हूँ किचन के साथ ही यह देखिए यहाँ पर मैंने एक पोट रखा हुआ है यह मुझे बहुत अच्छा लगता है देखिए रेड कलर के फ्लार से वह रेड कलर का मैच कर रहा है हेलो करो बेटा इसकी चुटियां हो गई है तो अब यह घर पर ही रहता है अपना काम करता है हॉलिडेज होमवर्क और टीवी वगएरा देख लेता है देखिए यह बैड और यह सामने फोटो लगी हुई है इसमें अक्षे की मेरी अक्षे के पापा की यह है यह मैंने बहुत शौक से बनवाई थी अक्षे के लिए और यहाँ पर देखिए आप हमारी शादी की फोटो है मैं मिलवाओंगी आपको किसी दिन अपने हस्बंड से भी और यह अक्षे की फोटो है अक्षे को मैंने काना जी बनाया था क्रिश्ना जब वो छोटा था और यह देखिए यह है यहां पर टीवी चल रहा है और यह LED पैनल जो बना हुआ है मैं दिखाती हूँ आपको यह देखिए यह भी मैंने बनवाया था मैंने नेट से डिजाइन ढून ढून कर बनवाया था इसे और यह नीचे देखिए नीचे तीन डौर बने हुए और यह साइड में जो स्पेस है यह कॉर्नर स्टेंड वगरा के लिए था लेकिन यहां पर हम अक्षे का बैग रखते है तो यह है मेरा पूरा रूम अब मैं आपको ले कर चलती हूं दूसरे रूम में यह बाहर की लोबी है जिसमें मैंने एक सोफा रखा हुआ है टेबल रखी हुई है और फ्रिज रखा हुआ है और यह इस रूम में चलते हैं हम तो आप देखिए यह रूम है मेरी सासु मा का मदर इनलो का वो आज घर पर नहीं है अपनी दवाई लेने गई हुई है तो मैं उनको उनसे भी मिल वाऊंगी मैं आपको और ये फोटो देखिए ये है मेरे मम्मी और पापा मेरे फादर इनलो और मदर इनलो उनकी फोटो है ये और इस तरफ को है मंदिर जो हमारे घर का सबसे एहम हिस्सा होता है मंदिर मैं दिखाती हूँ आपको मंदिर इसमें रेड लाइट लगी हुई है तो में भी क्लियर नहीं आ रही होगी पिक ये मंदिर है हमारा और यहाँ पर भी एक कॉर्नर स्टेंड है और चलते हैं आगे तो यहाँ पर रख्यूई है मैंने एक अलमीरा बैड के साइड में ही एक अलमीरा रख्यूई है और इस तरफ है ये स्टोर है जिसके आगे कार्टेन लगा रखा है मैं दिखाती हूँ आपको लाइट ओन करके ये देखिए ये स्टोर रूम है इसमें सब एक्स्ट्र समान रखा जाता है स्टोर रूम में तो अब मैं आपको लेकर चलती हूँ अपने ड्रॉइंग रूम की तरफ और ड्रॉइंग रूम के बाहर ही ये है हमारा बात्रूम ये बात्रूम है और दिखाती हूँ मैं आपको ये है ड्रॉइंग रूम की एंट्री ये है हमारा ड्रॉइंग रूम देखिए मुझे अपना घर बहुत अच्छा लगता है बहुत क्योंकि मैंने इसे अपने हाथों से सजाया हुआ है एक एक चीज मैंने इनसे बोल बोल कर बनवाई थी कि नहीं मुझे चाहिए मुझे बनवानी है ये देखिए यहाँ पर एक लगी हुई है फॉटो जिसमें मैं नीचे वाली में मैं और मेरे हस्बंड है उपर अक्षे मैं ये हम सब हैं तीनों है और यहाँ पर ये मिकी माउस का स्टीकर लगा हुआ है और एक यहाँ पर सेनरी लगी हुई है और इस तरफ को भी एक दरवाजा है जो बाहर की और जाता है लेकिन अभी मैंने उसे बंद कर रखा है और यहाँ पर है वोच और की वगेरा रखने के लिए बना रखा है पूरा घर अपना अपना घर सब के लिए बहुत उने अच्छा लगता है। मैं अपने घर को साफशुत्रा रखती हूं हमेशा मैनेज करके रखती हूं जब भी बच्चे वग्यारा गंद करते रहते तो मैं साथ साथ उनने साफ करती हूं तो यह देखिए यहाँ से दो कमर साथ में ये किचन और इधर आ जाएं तो ये बात्रूम बात्रूम के साथ ये ड्रोइंग रूम है और इस रूम के पिछे हम बाहर की तरफ जाएंगे तो उदर से पिछे स्पेस बना हुआ है जहां पर कपड़े वगेरा की दुलाई होती है मैं दिखा देती हूं आपको वो यहां से जाएंगे तो यह देखिए यह पिछे भी स्पेस एक बैलकनी सी बनी हुई है जहां पर यह देखिए वाशिंग मशीन रखी हुई है और यह पिछे टॉयलेट है तो यही है मेरा पूरा घर मुझे अपना घर बहुत अच्छा लगता है तो अब मैं इस वीडियो का यहीं पर एंड करती हूँ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कर दीजेगा और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना फिर से मिलेंगे नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई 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 टाटा बाई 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 बाई